चलिए एक और बड़ी खबर का यहां पर रुख कर लेते हैं। 6 नवंबर को ED के दफ्तर में raninder singh को पेश होना था, लेकिन वो वहां पर नहीं पहुंचे। फेमा केस को लेकर भेजा गया समन। आज जालंधर में ED के सामने पेश होना था, दफ्तर नहीं पहुंचे सीएम कैप्टन के बेटे raninder singh. 6 नवंबर को ED दफ्तर में पेश होंगे। अब 6 नवंबर की तारीख दे दी गई है। आगे फेमा केस को लेकर समन भेजा गया है, दफ्तर नहीं पहुंचे। आज जालंधर के दफ्तर में पहुंचना था सीएम कैप्टन के बेटे raninder singh को, ED के सामने पेश होना था जालंधर में, लेकिन raninder singh आज दफ्तर नहीं पहुंचे। वहां पर अधिकारी इंतजार करते रहे, लेकिन किस किन्हीं वजहों से वो दफ्तर नहीं पहुंचे। 6 नवंबर को अब दोबारा समन भेजा गया है, ED दफ्तर में उन्हें पेश होना होगा। फेमा केस को लेकर ये समन भेजा गया है। सीएम कैप्टन के बेटे raninder singh को ये समन भेजा गया है फेमा मामले में और ED के सामने पेश होना था आज जालंधर में, जहां वो दफ्तर नहीं पहुंचे, जिसके बाद अब 6 नवंबर को उन्हें दोबारा से समन भेजकर बुलाया गया है। 6 नवंबर को उन्हें ED के सामने पेश होना होगा। आज जालंधर में उन्हें ED के अधिकारियों के सामने पेश होना था। फेमा केस को लेकर ये समन भेजा गया था, लेकिन किन्हीं वजहों से वो दफ्तर नहीं पहुंचे और जालंधर में ED के सामने पेश होना था। सीएम कैप्टन के बेटे raninder singh पर आय से अधिक संपत्ति मामले को लेकर यह समन भेजा गया। ED की तरफ से जांच की जा रही है, उन्हें बुलाया गया था, जालंधर में अधिकारियों के सामने पेश होना था, उनसे यहां पर पूछताछ की जानी थी, लेकिन raninder singh दफ्तर नहीं पहुंचे जालंधर में, जहां पर उनसे पूछताछ होनी थी। और अब ED के 6 नवंबर को अब पेश होने का समन दिया गया है। फेमा मामले को लेकर raninder singh को पेश होना है। सीएम कैप्टन amarinder singh के बेटे हैं raninder singh, ED के दफ्तर में उन्हें पेश होना है। आज भी जालंधर में उन्हें समन भेजकर बुलाया गया था, लेकिन वो दफ्तर में नहीं पहुंचे। इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, 6 नवंबर को ED दफ्तर में फिर से पेश होने के लिए raninder singh को समन भेजा गया है। फेमा केस को लेकर यह समन भेजा गया है। आय से अधिक संपत्ति मामले को लेकर समन भेजा गया था। जालंधर में उन्हें अधिकारियों के सामने पेश होना था, लेकिन वो नहीं पहुंचे वहां पर, जिसके बाद अब उन्हें 6 नवंबर को बुलाया गया है। इसी साथ साथ।